वंदे पुरुषोत्तमम। परम पूज्यपाद श्री श्री दादा की बात मैं आपको आज बताता हूँ कि श्री श्री दादा ने 1950 दशक में अनुष्ठित ऋत्विक अधिवेशन का एक दिन प्रसंग उठाते हुए कहा, उस समय स्पेशल ट्रेन आती थी। उस समय के उत्सव में अभी की तुलना में कर्मियों का समावेश बहुत कम होता था। मुझे एक दृश्य याद पड़ा है। श्री श्री ठाकुर जी यति आश्रम में आकर बैठे हैं। सवेरे की विनती प्रार्थना हो चुकी है। प्रार्थना के बाद अनेकों मनुष्य श्री श्री ठाकुर जी का दर्शन कर रहे हैं। ठाकुर जहाँ बैठे थे, वहाँ बाँस का घेरा दिया हुआ था। भीड़ के दबाव से बाँस का बेड़ा टूट गया। ठाकुर उठकर पैदल जाने लगे। जाने के पथ में बहुत भीड़ थी। दर्शनार्थियों की भीड़ में थे पंडित ईश्वरचंद विद्यासागर के एक वंशधर। वे दीक्षित नहीं थे। भीड़ में वे दोनों हाथ से ठाकुर को घेरे हुए हैं, जिससे भीड़ का दबाव ठाकुर की देह पर न पड़े। ठाकुर जी बड़े दालान में जाकर बैठे। मेरी दीदी प्रणाम करने गई। ठाकुर ने दीदी से कहा, देखती हो, इस तरह के विद्यासागर जैसे वंशधर की तरह अनेकों हैं। हम लोग जो अनेकों होकर उनका हैं। बचपन में पढ़ा था, तुमको एक लता दी गई, तुमने उसे तोड़ दी, किंतु दस लता को ऐठन करके जब दिया तो उसे तोड़ नहीं सके। अतएव सभी यदि एक आदर्श को लेकर चलें, एक मत से चलें तो काफी शक्ति होगी। कोई शक्ति हमें परास्त नहीं कर सकेगी। सभी को साथ लेकर चलना है, किसी को छोड़कर नहीं। दीक्षा तो देनी होगी ही। अनेकों अपने कर्म दोष से डिफॉल्ट कर सकते हैं। सभी को चिरकाल धर कर रख पाएँगे, कोई नहीं बोल सकता है। चले जाने की आज़ादी सभी की है। जिस तरह जाते हैं उसी तरह आते हैं। आना यदि ठीक होगा तो जाना भी कमेगा। और एक बात है, हमारे आदर्श ठाकुर हैं, हम प्रत्येक के लिए हैं, किसी का अलग से कोई भी आदर्श नहीं है। मुझे अनेकों आचार्य देव कहते हैं, मेरे पिताजी ने सिखाया है कि Purushottam ही आचार्य होते हैं, वे ही हैं इष्ट देवता, आचार्य जीवंत विग्रह। एक दिन मैं पिताजी से बोला, ठाकुर को तो देख नहीं पाता हूँ। उस पर पिताजी बोले, देखने की चेष्टा नहीं करते हो, इसीलिए देख नहीं पाते हो। मैं तो देख पाता हूँ। मैंने पूछा, बातें कर सकते हैं? पिताजी ने उत्तर दिया, बातें भी करता हूँ। जिस समय ठाकुर ने देह रक्षा की थी तो पिताजी ने पब्लिकली कहा, बातें करता हूँ। जिस प्रकार तुम लोगों से बातें करता हूँ उसी प्रकार तुम्हें जिस प्रकार देखता हूँ उसी प्रकार।
पिता ठाकुर छोड़कर दुनिया में कौन है? सभी तो पिता हैं। पिताजी को देखता हूँ, उनकी बातें सुनता हूँ और यह सब संभव है उनके चरणों में सर्वांतःकरण से आत्मसमर्पण करने पर। वे लोक चालक हैं, मैं नगण्य व्यक्ति हूँ, उनका दासानुदास हूँ, मैं उनका आदेश पालन करता हूँ, मात्र यही जीवन की सार्थकता है। उन्होंने नाम को वितरण करने कहा है, नाम बांटते बांटता हूँ। ठाकुर दीक्षा दाता हैं, हम लोग कोई भी दीक्षा नहीं देते हैं, अपनी बातें वे स्वयं कहते हैं। एक दिन ऋत्विकाचार्य कृष्ण प्रसन्न भट्टाचार्य ने कहा, जीवन में खूब कष्टों के बीच चल रहा हूँ, अनेकों आत्म जिज्ञासाएँ होती हैं, नहीं समझ पाने की वेदना को अनुभव किया है। वही केस्टोदा एक दिन बोलते हैं, ठाकुर, हम लोग कोई भी परफेक्ट नहीं हुए, यह सब करने से क्या होता है? हम लोग कई व्यक्ति यदि परफेक्ट होते, कई व्यक्तियों को तैयार कर देते, फिर वे लोग कई व्यक्तियों को तैयार करते, इसी प्रकार से करते हुए बढ़ते जाते, हम लोग कोई भी तो वैसा नहीं हुए। श्री श्री THAKUR ji बोले, वह सब आपको देखने की बात नहीं है, आपको देखना है मैं जो बोलता हूं उसे आप करते हैं या नहीं। केस्टोदा बोले, इससे लाभ क्या होगा? श्री श्री ठाकुर बोले, मेरा काम मुझे करने दो, जो करने कहता हूं आप वही करें, बाद में क्या होगा उसे देखना मेरा काम है। कर्मियों के उद्देश्य में और श्री श्री दादा बोले, ठाकुर पर भरोसा करें, अपने को उनके चरणों में समर्पण करें, उनकी सेवा करके अपने जीवन को सार्थक करें, यही है जीवन साधना, इसके अलावे कुछ भी नहीं रह सकता है, यही जीवन का सत्य है। ठाकुर के सिवा और क्या है? कुछ नहीं। जब तक मन में लगता है कि कुछ करता हूं पर उस करने से कोई कल्याण नहीं होगा, दरअसल मैं तुम कुछ भी नहीं करते हो, उनका आदेश पालन करना चाहिए। यदि उनका आदेश पालन करते हुए चलूं तो मेरे द्वारा अनेकों का कल्याण होगा। जो कुछ करने का है वे ही करते हैं, मैं केवल आदेश पालन करता हूं। हम लोगों में अनेकों त्रुटि, विच्युति, असंगति है, मेरे अंदर भी है, किंतु उनके आदेश पालन करने की चेष्टा करता हूं, प्राणपन से वही करता चला हूं। क्या करना उचित है उसे समझता हूं, समझाता हूं, इसीलिए हूं, कारण मैं एक मनुष्य हूं। मैं बचना चाहता हूं, सुस्थ स्वस्थ रहना चाहता हूं अनंत काल तक। हमारी चाहत है अनंत काल तक आत्मीय परिजन के साथ परम सुख शांति से रहें। दयाल ठाकुर की दया के बिना वह संभव नहीं। दयाल हैं वे, दाता हैं वे, शरणागत पर वे कृपा करते हैं। हमारे चरित्र में दोष यही है कि हम लोग ऊपर की दिशा में जाना नहीं चाहते हैं, नीचे की ओर ही जाते हैं। मैंने THAKUR ji से प्रार्थना की थी, बाइबल में है, let there be light and there was light. आप तो बोल सकते थे सभी अच्छे हो जाएं, इससे सभी अच्छे हो जाते। ठाकुर ने उत्तर दिया, दुर पागल, ऐसा क्या होता है? मैंने जो कुछ कहा है वही पथ है, करने से ही होता है, करते जाओ सब हो जाएगा। ऐसा सहज पथ किसी ने किसी से नहीं कहा है।
करने से ही समझ में आता है। दीक्षा के समय कहता हूँ, कैसे नाम ध्यान करना चाहिए, कैसे जप ध्यान करना चाहिए, अपने आप से प्रश्न करता हूँ, यह सब क्या मैं करता हूँ? विहित भाव से करते करते आत्मनिवेदन होता है। नहीं करने से काल के कवल में पड़ना होगा। निर्देश के मुताबिक ठीक से करने पर काल पर शासन किया जा सकता है। करते जाएं एवं विधान मुताबिक चलें। करने से ठाकुर को ही पाऊंगा, मेरा लक्ष्य तो ठाकुर है। नहीं करते करते जानते हो क्या होगा? है नर्व शिथिल हो जाता है, ठाकुर का नहीं हो पाएंगे। ठाकुर का बनो, ठाकुर का बनने की साधना करो। जितनी ही बातें क्यों न करो, अपने जीवन का उतना ही मूल्य है, उतनी ही शक्ति है जितना तुम ठाकुर का हो। अच्छी तरह से उतना ही रह सकते हैं जितना हम ठाकुर का बनते हैं। जितना हम उनका बनते हैं उतना हम दूसरे को अच्छी तरह रख सकते हैं। सातवती फरवरी 2011, पेज संख्या 15, 16 और 17 से। जय गुरु।